ओम शांति। आज 10 नवंबर 2021 है। आज के दिन बाबा हमें अव्यक्त इशारों के द्वारा हमारा वर्तमान कर्तव्य पुनः याद दिला रहे हैं। हम ब्राह्मण बच्चे इस समय संगम युग में विशेष आधार मूर्त है, तो कैसे हमारा आधार मूर्त विश्व के लिए सेवा का एक साधन बनता है, आइए जानते हैं बाबा के अव्यक्त इशारों के द्वारा। आप ब्राह्मण आदि रत्न विशेष तना हो, तना से सबको साकाश पहुंचती है, तो कमजोरों को बल दो। अपने पुरुषार्थ का समय दूसरों को सहयोग देने में लगाओ। दूसरों को सहयोग देना अर्थात अपना जमा करना। अभी ऐसी लहर फैलाओ, देना है, देना है, देना ही देना है। देने में लेना समाया हुआ है। संगम युग का समय अगर देखा जाए तो पूरे सृष्टि चक्र में बहुत ही नवीन और बहुत ही अनोखा समय है। सतयुग और त्रेता में हम ना कमाई करते हैं, ना देते हैं, ना लेते हैं, सिर्फ जो जमा है उसको ही हम एक प्रकार से खाते हैं। और उसके बाद में द्वापर युग से हमने गंवाना शुरू किया अपने स्वरूप को, उसकी स्मृति को, अपनी पवित्रता को, अपने जमा के खाते को भी हम गंवाते गए। और पुण्य के लिए भी थोड़ा-थोड़ा जो हमने अल्पकाल का कुछ भक्ति मार्ग में किया, उसका अल्पकाल का हमको सुख भी मिला, अल्पकाल का रिटर्न भी मिला। लेकिन संगम युग पर आकर के हम आत्माएं अपने लिए अविनाशी खजाने जमा करती हैं और साथ ही साथ सबसे बड़ा पुण्य का कर्म जो सब आत्माओं को वापस पवित्र बनाने का बाबा के साथ करते हैं, सबको मुक्ति, जीवन मुक्ति दिलाने का बाबा के साथ करते हैं। तो ये समय सबसे छोटा और सबसे महत्वपूर्ण है। तो ऐसा क्या पुरुषार्थ हम करें जिससे हमारा ये समय सफल भी हो और ये समय जमा भी हो। इसके लिए बाबा ने हमें बताया है कि हम ब्राह्मण आत्माएं तना हैं। इस समय बीज के साथ जुड़े हुए हम जड़ भी हैं और सबको देने वाला हम तना भी हैं। तना क्यों? क्योंकि तना एक तो सिंगल होता है, यानी कि हम सभी का एक मत अवस्था, एक रस स्थिति।
एक के साथ ही हमारी लगन और तना मजबूती का प्रतीक होता है। इसलिए अपनी शक्तियों के द्वारा जो कमज़ोर आत्माएं हैं, सब एकमत होकर के जब एक ही लहर फैलाएंगे तब कमज़ोर आत्माओं को हर तरफ से सकाश मिलेगा और ये जो विश्व परिवर्तन का कार्य है ये शीघ्र होगा। और इसके लिए सकाश सबको देने के लिए ये बात भी हम ध्यान में ज़रूर रखें कि हम अपना कुछ नहीं दे रहे, जो बाबा से हमें मिला है हम वही दे रहे हैं और बाबा भी उसको ही देता है जो आगे औरों को दे रहा हो। तो यदि हमारा औरों को देने वाला मार्ग नहीं खुला है तो बाबा से लेने वाला मार्ग भी धीरे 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 बंद होता जाता है। इसलिए बाबा तो देने वाला है सदा के लिए, लेकिन हम जितना ज़्यादा औरों को देंगे उतना ही हमारे अंदर ज्ञान बहेगा, उतना ही हमारे अंदर गुण और शक्तियाँ बाबा से मिलेंगी। इसलिए बाबा ने कहा देना ही लेना है, क्योंकि बाबा देते ही हमें हैं ताकि हम औरों को आगे दे सकें। इसलिए इस समय अपने पुरुषार्थ प्रति ही अपना समय नहीं लगाना, लेकिन इस देने में अपना पुरुषार्थ यानी कि बाबा से भरपूर होना स्वतः ही समाया हुआ है। तो हम सभी अपने स्मृति में स्टिक करके बाबा से लेते हुए सबको ये सहयोग, ये सकाश अभी दें। ओम शांति।